सो हे गाइस, कैसे आप सभी। आज हम बात करने वाले एक ऐसे कंपनी के बारे में जिन्होंने इंडिया में ईवी को जितना सेफ हो सकता है उतना सेफ बनाने के लिए आर एन डी प्रोसेस चालू किया है और काफी हद तक ये सफलतापूर्वक आ चुके हैं। अब कुछ समय में ये अपनी इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल भी लॉन्च कर देंगे। मैं बात कर रहा हूँ मैटर मोबिलिटी की। ये एक ऐसी कंपनी है जो कि हैदराबाद बेस्ड है और इन्होंने बहुत सारी चीजों का सोच के अपना Battery Pack डेवलप किया है, अपना मोटर को डेवलप किया है as per Indian temperature and Indian condition. हम बात करेंगे आज इस गाड़ी के कुछ डिटेल के बारे में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वेल दोस्तों, इस कंपनी के मालिक है मोहल लाल भाई, जो कि इस कंपनी को काफी समय से ओन करते हैं। इन्होंने सोचा क्यों ना ईवी इंडस्ट्री में भी कुछ ऐसा रेवोल्यूशन लाया जाए जिससे इंडियंस को काफी हेल्प हो पाए। अभी के कंडीशन में अगर देखेंगे तो इंडिया में टेम्परेचर काफी ज्यादा हाई जा रहा है और अभी बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट देखने को मिल रहे हैं जो कि फायर से रिलेटेड है और ईवी के तो कम से कम एक दर्जन गाड़ियों में लगभग फायर लग चुका है। बट जो ये मैटर मोबिलिटी है ये ऐसे टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है और लगभग कर भी चुका है जिससे जो बैटरी है उसकी कूलिंग बरकरार रहे और बैटरी में जितना टेम्परेचर लो होगा उतना अच्छा परफॉर्मेंस वो बैटरी प्रोवाइड करेगा। इनका मेन फोकस है फ्यूचर सस्टेनेबिलिटी सॉल्यूशन पे वर्क करना, यानी फ्यूचर में इंडिया का टेम्परेचर बढ़ सकता है और पॉसिबिलिटी भी बहुत ज्यादा है और ऐसे में ऐसा Battery Pack डेवलप करना जो कि इंडियन कंडीशन के हीट्स को इजीली मैनेज कर सके। वैसे तो अगर बाइक की बात करें तो फिलहाल डिजाइन शो नहीं हुआ, बट इन्होंने बैटरी बता दिया है कि बैटरी कैसी होने वाली है। वैसे तो इस Battery Pack का नाम रखा है 1.0 Battery Pack, जो कि टू व्हीलर्स के हिसाब से बनाया गया है और इसका जो सबसे मेन हाईलाइटिंग पार्ट है वो है लिक्विड कूलिंग। फर्स्ट होगी इंडिया में ये कंपनी जो बैटरी में लिक्विड कूलिंग करने वाली है और इससे जो इस गाड़ी के थर्मल्स है ना वो काफी कूल होने वाले हैं और जितना ज्यादा ये कूल होगा उतना ही बैटरी का परफॉर्मेंस निकल के आएगा। फिलहाल के समय में अगर मैं बात करूं इस कंपनी के सीईओ ने जो जो चीज बोली है वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहली चीज तो इनका जो बीएमएस है यानी बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम वो काफी स्मार्ट बनाया गया है, स्मार्ट फ्यूचर के हिसाब से बनाया गया है इसका बीएमएस। और जो दूसरी चीज ये लोग यूज कर रहे हैं वो है इंटेलिजेंट थर्मल मैनेजमेंट सिस्टम, जिससे कि इस गाड़ी की जो थर्मल्स है उसको काफी मेंटेन करने के लिए कुछ सॉफ्टवेयर्स का यूज किया गया कि टेम्परेचर इस लेवल के ऊपर ना जा पाए बैटरी का, उसको मेंटेन करने के लिए ये लिक्विड सिस्टम यूज कर रहा है। इससे कुछ चीजें बहुत हेल्पफुल होगी। इसमें सबसे पहली चीज तो आपको देखने को मिलती है कि सेफ्टी काफी बढ़ जाती है, बैटरी लाइफ इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि कूलिंग सिस्टम जितना अच्छा होगा बैटरी लाइफ उतनी अच्छी होती है और जो परफॉर्मेंस होगा Battery Pack का उतना ही इंप्रेसिव हो जाएगा।
फिलहाल ये जो बैटरी होगी वो आईपी रेटेड 67 के साथ रहेगा एंड यहाँ पे जो मोटर है वो एडवांस मोटर होगा, बट यहाँ पे कोई कूलिंग सिस्टम नहीं होगा, ये मिड सेट मोटर होने वाला है। लेकिन अगेन कंपनी ने मोटर और बैटरी में लगभग काम खत्म कर लिया, अब उनके पास सिर्फ बचा है ढांचा और कंट्रोलर। अगर ये दोनों ही रेडी हो जाता है तो मोस्ट प्रॉब्ली तीन से चार महीने के अंदर ये गाड़ी आपको इंडिया में देखने को मिल सकती है। लेकिन अभी भी कंसर्न ये है कि ये Battery Pack इन हाउस है या बाहर से इंपोर्ट हो रहा है, ये तो जब गाड़ी लॉन्च होगी तब ही पता चलेगा। लेकिन सेफ्टी को हमें मद्देनजर रखना चाहिए, बहुत जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे बैटरी चार्ज की जा रही है और बैटरी के मॉलिक्यूल्स you know कभी भी रिएक्ट करके फायर लग सकता है। तो हमें कभी भी ऐसी गाड़ी परचेस करनी चाहिए जिसकी बैटरी क्वालिटी मैसिव और बहुत अच्छी हो। तो देखते हैं ये कंपनी भी क्या करती है बैटरी के साथ। अगर बैटरी क्वालिटी अच्छी हुई तो शायद सस्टेन कर सकती है, बट Liquid Cooled है तो शायद इसका प्राइस भी ज़्यादा होगा और ऊपर से मोटरसाइकिल है। तो let's see आगे क्या होता है। इनको वाइडली एक्सपांड करना पड़ेगा तो ही ये सस्टेन कर सकते हैं इंडियन मार्केट में। तो आज की वीडियो में इतना ही था। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना, नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।